Hello friends, नमस्कार श्वागत है आप सब को आज की इस वीडियो में तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्ट्राइब जरूर कर देजगा चुकि जब भी वीडियो अप्लोड हो तो नोटिफिकेसन आपके पास सबसे पहले पहुझे आज हम बात करेंगे बजाज इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में तो चलिए जानते हैं कि इसके अंदर दमदार बैटरी को फिट किया गया है जो कि इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को एक बेहतर रेंज देने में सक्चम मनाती है आप सभी को बता दे कि यह इलेक्ट्रिक स्कूटर सिंगल चार्ज में 120 किलोमेटर की रेंज देने में सक्षम है जो बिना किसी समझ साय के साथ बजाज कंपरी ने इस इलेक्ट्रिक स्कूटर के अंदर वाटरप्रूफ IP67 के लीथियम आयन बैटरी पैक को फिट किया है जो अब तक की सबसे अच्छी पावरफुल पोडिश रेंज देने में सक्षम है इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की बैटरी को 100% चार्ज होने में मातर 4-6 गंटे का समय लगता है बजाज इलेक्ट्रिक स्कूटर की पावरफुल मोटर के साथ लाजवाब हाई स्कूट की अगर हम बात करें तो आपको यह बता दे कि यह BLDC हाव मोटर फिट किया गया है इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में और 4.2 किलोवाट आवर पावर की प्रोड्यूस करने में सक्चम है आप इस पावरफुल मोटर के द्वारा इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को 63 किलोमेटर प्रतिगंटी की रफ्तार से चला सकते हैं यह हाई स्पीड अब तक के हर इलेक्ट्रिक स्कूटर से बेहतरीन हाई स्पीड है अगर हम इसकी किमत की बात करें तो बजाज इलेक्ट्रिक की किमत हर आदमी की बजट के अंदर रखा है जिससरे आज भारत के ज्यादा से ज्यादा आम नागरिक बजाज कंपनी के इस इलेक्ट्रिक इस्कूटर का भरपूर आनन उठा सके जैसा कि आप सभी को पता है बजाज कंपनी के वाहनों की कीमत आम आदमी की बजट के अंदर रखी जाती है हम आपको बता दें कि बजाज कमपनी ने इस इलेक्ट्रिक अस्कूडर को आन रोड प्राइस पर मात्र एक लाख नो सो बावन रुपे रखा है साथ ही साथ इस इलेक्ट्रिक अस्कूडर की EMI पर भी खरीद सकते हैं इसी दिल्चस्प जानकारी प्राप्त करने के लिए जरूर इस वीडियो को लाइक और चैनल कर सब्सक्राइब जरूर कर लेजाएगा थैंक्यू दोस्तों धन्यबाद बाबाई